हेलो तो स्वागत है आप सबका टीम स्कोर में बात करने वाले हैं अपना आज के लिए जो सीपीएल का मैच रहेगा किस किस के बीच में एक ऐसी टीम जो नहीं जीत पा रही है, जो कि है सेंट किट्स की टीम, और दूसरी तरफ हमें देखने को मिलते हैं गयाना अमेजन वॉरियर्स। इनका परफॉर्मेंस बस ठीक ठीक सा ही रहा है अभी तक, बोल सकते हैं कुछ जीते हैं कुछ हारे हैं। आ, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं बट बहुत ज़्यादा ख़राब भी नहीं है, बॉटम ऑफ द टेबल में भी नहीं है, टॉप ऑफ द टेबल में भी नहीं है, ये बीच में कहीं पर झूल रहे हैं। तो अब आज के लिए क्या चीज़ें रहेंगी, आज के लिए क्या टीम बन सकती है, आ, कौन किसको हरा सकता है, कौन से प्लेयर्स अच्छा कर सकते हैं, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस। तो वीडियो को आखिर तक देखना और साथ ही साथ वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हो तो फटाफट से वो भी कर लो, और हाँ Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लेना जिसका लिंक आपको मिल जाएगा हमारे डिस्क्रिप्शन में, क्योंकि काफ़ी सारी जो इंपॉर्टेंट अपडेट्स है, टीम्स है, गिव अवेज है, वहाँ पर आते हैं, तो आपको मिस बिल्कुल भी नहीं करना है। ठीक है, तो फटाफट से जाके आपको ज्वाइन कर लेना है। बाकी चलते हैं अभी ज़रा अपने मैच के ऊपर क्या रहती है आज के लिए प्रेडिक्शन एंड सब चीज़ें। देखो ग्राउंड रहेगा प्रोविडेंस स्टेडियम गुयाना, जहां पर इस सीज़न का पहला मैच खेला जा रहा है। और ये ग्राउंड वैसे तो चेज़ करने के लिए काफ़ी बेहतर माना जाता है, स्पेशली सीपीएल के मैचेस में, बट अभी रिसेंटली यहाँ पर जो है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के मैचेस हुए थे, जिसमें एक तो आपको याद होगा इंडिया इंग्लैंड का मैच हुआ था, जिसमें आठ विकेट पेस के थे, सात विकेट जो स्पिन के रहे थे, वन सेवेंटी वन पर इंडिया, एक सौ तीन पर ही जो है इंग्लैंड को इन्होंने ऑल आउट कर दिया था। उसके अलावा one seventy three West Indies Uganda का था। इस मैच का रिजल्ट ऑब्वियसली मैं बोलूँगा खेलने से पहले डिक्लेयर हो गया था कि वेस्ट इंडीज़ अच्छा करेगी, वन सेवेंटी थ्री बनाए थे, और युगांडा ऑब्वियसली जल्दी ऑल आउट हुई थी, छः विकेट पेस के, बट आप स्पिन के विकेट्स पर नजर डालोगे नौ विकेट थे। उसके बाद में आठ जून को भी मैच हुआ था अफगानिस्तान न्यूजीलैंड, जहां अफगानिस्तान ने बनाए वन फिफ्टी नाइन, न्यूजीलैंड को सेवेंटी फाइव पर ऑल आउट किया। अगेन यहां से अगर हम बात करें सेकंड इनिंग में आप स्पिन के विकेट देखोगे, आपके छः विकेट यहां से देखने को मिलते हैं। एक तरीके से देखा जाए तो सिर्फ ये मैच ऐसा है जो पापुआ न्यू गिनी और युगांडा के बीच में हुआ था, जहां पर कि फर्स्ट इनिंग स्पिन में विकेट थे, सेकंड में नहीं थे। बाकी के तीनों मैचेस ऐसे हैं जहां पर कि सेकंड इनिंग स्पिन में भाई छः छः विकेट हमें जो है वो देखने को मिलते हैं। ठीक है, तो एक ये चीज़ ज़रूर निकल कर आती है। स्कोर की बात करें one fifty nine, one seventy three, one seventy one, even Uganda के सामने भी वेस्ट इंडीज़ वन सेवेंटी थ्री ही बना पाई थी। उसके अलावा बत्तीस विकेट पेस के बट स्पिन के विकेट कम नहीं है, अट्ठाईस रहते हैं, जिसमें कि उन्नीस विकेट अट्ठाईस में से जो है वो सेकंड इनिंग स्पिन ने पिक किए। और पेसर्स की बात करें भाई दोनों इनिंग में बराबर बराबर विकेट्स एकदम। उसके बाद में आते हैं यहाँ से गयाना अमेजन वॉरियर्स की तरफ से जो प्लेइंग इलेवन रह सकती है, इधर से क्या हालचाल, तो इधर से है केविन सिंक्लेयर, रॉबिन्सन ओपन कर सकते हैं। आज इसमें सिंक्लेयर बॉलिंग इनसे कराई नहीं गई, क्योंकि जब इनसे बॉलिंग कराई गई थी ना यहाँ पर सत्रह रन जीरो विकेट जो इन्होंने किया था तो वह बहुत महंगे साबित हुए थे। उससे आगे फिर खिलाया गया जीरो विकेट, और पिछले मैच में इनसे सिर्फ बैटिंग कराई गई थी, वो भी ओपनिंग, नौ रन उन्होंने बनाए थे। बाकी बहुत ज़्यादा भरोसा देखो ऐसा ही केविन सिंक्लेयर केविन सिंक्लेयर के ऊपर जो है किया नहीं जा सकता है। बट एक आज के लिए जो सबसे अच्छी चीज़ है वो ये कि सामने आपको लेफ्ट हैंडर्स देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ से मोइन अली हुए, केविन सिंक्लेयर हुए, हो सकता है आपको आज के लिए ज़्यादा बॉलिंग कराते हुए नज़र आ जाए। केविन सिंक्लेयर से मैं चार ओवर वाली उम्मीद तो नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मोइन अली के ज़्यादा चांसेस बनेंगे कि भाई एक्सपीरियंस खिलाड़ी भी है और सामने लेफ्ट हैंडर्स है, तो मोइन अली के ज़्यादा चांस है बॉलिंग करने के। केविन सिंक्लेयर फिर भी जहाँ तक मेरे को लगता है दो ओवर आज के लिए डाल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इधर भी ऐसे कुछ बॉलर्स हैं जैसे शेफर्ड हो गया, शमार जोसेफ हो गया, जिनके ओवर फिलहाल के लिए कट रहे हैं, तो फिर सिंक्लेयर को ओवर मिल भी सकते हैं दो। आ, बाकी रॉबिन्सन है चौंतीस उन्नीस तैंतीस, स्मॉल लीग के लिए एक आई थिंक डिसेंट चॉइस बनता है अगर आप टीम में रख पाओ तो। सिंक्लेयर मैं फिलहाल के लिए स्मॉल लीग के लिए उतना सजेस्ट नहीं करूँगा, क्योंकि देखो ऐसा है कि करा सकता है एक दो ओवर, बट टीम काट भी सकती है ओवर, जो कि सिंक्लेयर के साथ में पहले भी हो चुका है। आ, बाकी ऐसे शाही होप है, अभी तक उतनी कुछ खास फॉर्म में दिखे नहीं है, एक चालीस का स्कोर ज़रूर है, बाकी ज़्यादातर में तो फ्लॉप है। हेटमायर की बात की जाए, नाइन्टी वन के आप पारी देख रहे हो, ये इन्होंने अगेंस्ट सेंट किट्स ही बनाई थी, ठीक है। आ, उस मैच में बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त जो है हेटमायर खेला था। बाकी उसके बाद में आठ नोट आउट देन अट्ठाईस और सात है। हेटमायर का बल्ला बीच बीच में बहुत अच्छा कर रहा है और बाकी कभी टाइम ऐसा है कि कुछ ज़्यादा खास इन्होंने नहीं करके दिखाया। बाकी Moeen Ali batting plus bowling दोनों करेगा तो पॉइंट्स देने के ऑब्वियसली चांसेस ज़्यादा है और एक सी वी सी ऑप्शन भी यहाँ से बनने वाला है। बाकी देखो हेटमायर आप कहीं ना कहीं ग्रैंड लीग में एक सी वी सी कर सकते हो, क्योंकि एक तो ऐसा है कि सामने वाली टीम के अगेंस्ट में रिकॉर्ड भी रिकॉर्ड भी बेहतर है, तो हो सकता है। और वैसे भी इनके एक और चीज़ की वजह से बना सकते हो, ओपनर्स इनके जल्दी चले जाते हैं, तो इस वजह से फिर हेटमायर को सही एकदम ठीक ठाक और भी खेलने को मिलेगा, रन भी बनाने का मौका मिलेगा। तो जीएल वगैरह में आप ज़रूर ट्राई कर सकते हो हेटमायर को। बाकी उसके बाद में कीमो पॉल है, ये भी फिलहाल के लिए बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों कर रहे हो। पिछले चार मैच से अगर देखा जाए तो अड़तीस रन एक विकेट, पॉइंट्स अच्छे दिए, एक रन दो विकेट, तीस रन एक विकेट, तीन रन एक विकेट, तो पॉइंट तो हर मैच में कीमो पॉल की तरफ से आए हैं। ग्रैंड लीग के लिए एक सीवीसी टाइप ये भी अपने पास में ऑप्शन जरूर बनेगा। बाकी डेन प्रिटोरियस है, कहीं ना कहीं प्रिटोरियस का भी कीमो पॉल की तरह ही चल रहा है, बस एक नुकसान जो है वो प्रिटोरियस के साथ में ये बैटिंग बहुत नीचे है, तो हो सकता है आए, हो सकता है ना आए। और क्योंकि ऐसा है ना कि भाई दो तीन मैचेस इनके ऐसे भी है जहाँ पर इनकी जो है बैटिंग आई नहीं है। उसके बाद में रोमारियो शेफर्ड इक्यावन बनाए बट बॉलिंग नहीं कराई, ठीक है, और इस वजह से कहीं ना कहीं टीम हार भी गई पिछला मैच। फिफ्टी वन not out, बाकी उससे वाले बत्तीस रन जीरो विकेट, दो विकेट, नौ रन तीन, एक और दो विकेट, तो फॉर्म तो काफ़ी ठीक ठाक है। इवन बैटिंग से भी फिलहाल के लिए रोमारियो शेफर्ड अच्छा कर रहा है, बट वही चीज़ सेम प्रिटोरियस वाले की शेफर्ड की भी बैटिंग बहुत नीचे है यहाँ, ठीक है। आ, उसके बाद में यहाँ से गुदाकेश मोती है, भाई ने लगातार तीन तीन विकेट निकाले थे, पिछले दो मैच उतने कुछ खास गए नहीं है। शमार जोसेफ एक विकेट, उससे पहले जीरो जीरो जीरो, तो फॉर्म बस सीपीएल में उतना कुछ खास देखने को नहीं मिला। इंटरनेशनल मैचेस थे जब बढ़िया कर रहा था, बट सीपीएल की बात की जाए तो शमार जोसेफ का जो फॉर्म है वो थोड़ा बिलो एवरेज रहा है। नितिन साउटर ने आते ही दो विकेट निकाले, बॉलर भी अच्छा है नितिन साउटर यहाँ से। गुदाकेश मोती अगर नहीं पिक करा तो साउटर ऑब्वियसली एक इंपॉर्टेंट पिक यहाँ से बनेगा। तो यह है गयाना अमेजन वॉरियर्स की तरफ से जो पूरी प्लेइंग इलेवन रहती है। बाकी अगर बेंच की बात करें तो भाई सिंक्लेयर है, गुरबाज तो खेलेगा नहीं, आजम खान का भरोसा नहीं है, और उसके अलावा यहाँ से रेमन रीफर है। अब पता नहीं ये टीम वैसे क्या करती है, एक तो ये टीम भी और एक दूसरी टीम भी, जो अच्छा खेलते हैं उसको बाहर बैठा देते हैं। रीफर जब कुछ नहीं कर रहा था तो ये खिला रहे थे, जब उसने सोलह रन बना के तीन विकेट लिए तो बाहर बैठा दिया गया। अब उसके बाद में यहाँ से अली मोहम्मद है, देन यहाँ से एंडरसन और नंदो देखने को मिलते हैं। अब देखो चेंजेस की उम्मीद थोड़ी कमी रही क्योंकि गयाना को अब जीतना काफ़ी ज़्यादा जो है वो ज़रूरी हो चुका है यहाँ से।
उसके अलावा इनके ओवर्स ओवर्स में देखो ऐसा है, नथन साउटर है, शमार जोसेफ है, उसके बाद में यहाँ से गुदाकेश मोती भी रहेगा, ये तीनों तो है ही है, प्रीटोरियस भी बॉलिंग कराएगा, कीमोपोल भी बॉलिंग कराएगा, पांच बॉलर ये हो जाते हैं, छठा हो जाएगा मोइन अली। अब अगर शेफर्ड से बॉलिंग कराते हो तो शेफर्ड होगा सातवां, सिंक्लेयर होगा आठवां, इसी वजह से शेफर्ड के बॉलिंग कराने के चांसेस थोड़े कम है और इवन सिंक्लेयर के भी वो एक दो ओवर वाले ही रहेंगे, पूरे चार ओवर वाले नहीं, क्योंकि अगर सिंक्लेयर से बॉलिंग कराएंगे तो फिर किसी न किसी के ओवर कटेंगे, फिर चाहे वो यहाँ से शमार जोसेफ के हो, चाहे फिर वो यहाँ से नेथन साउटर के हो या इवन मोइन अली के हो। आते हैं ज़रा दूसरी टीम जो रहेगी Saint Kitts and Nevis Patriots. बड़ा अच्छा नाम रखा है ना, बड़ा सही नाम लगता है मेरे को इनका ना। इसको क्या हो गया भाई, चलो भैया। <laughs> देखो आंद्रे फ्लेचर है, आंद्रे फ्लेचर ने लास्ट टाइम जब खेला था तो 81 रन की पारी जो है गुयाना अमेजन वॉरियर्स के सामने खेली थी, 81 बनाए थे, ना ये उससे पहले चल रहा था ना ये उसके बाद में दो मैच चला। हालांकि पिछले दो मैच से फ्लेचर की बैटिंग काफ़ी ज़्यादा बेहतर, 62 32। एविन लुइस ने शुरुआत अच्छी की थी, पिछले पाँच मैच एविन लुइस सिर्फ एक दफ़ा ऐसा हुआ है जब डबल डिजिट स्कोर है, बाकी सब में सिंगल डिजिट स्कोर देखने को मिलता है, तो ज़्यादा कुछ खास लुइस ने नहीं किया हुआ है। बाकी काइल मेयर्स है, शुरुआत मैं बोलूँगा अच्छी रही थी काइल मेयर्स की भी, उसके बाद के मैचेस अगर देखें ज़ीरो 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 विकेट है, हालांकि बॉलिंग बैटिंग दोनों कराएगा तो ले तो सकते हैं टीम में, उतना ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में राइली रोसो है, एक मैच में पचास बनाए, बाकी तो ज़्यादा कुछ खास राइली रोसो का भी नहीं है। और इस पिच पर स्पिन होती है और सबसे बड़ा खतरा वही है मोइन अली, और इन केस अगर सिंक्लेयर बॉलिंग कराएगा तो वो आ, क्योंकि left hander left hander left hander सब हमें देखने को मिल जाते हैं यहाँ से, स्पेशली मेन प्लेयर सारे लेफ्ट हैंडर्स हैं इनके। उसके बाद में है मिकाइल लुइस, बैटिंग अच्छी रहती है मिकाइल लुइस की, 56 31 30 63। पिछले दो मैच मिकाइल लुइस के फ्लोप है, बहुत सारे लोग ड्रॉप करने वाले हैं। अगर आप थोड़ा भी मैं बोलूँगा स्मॉल लीग में कुछ अलग हटके करने का सोच रहे हो कि भाई चलो कॉमन टीम नहीं बनाते, कॉमन प्लेयर नहीं लेते, किसी के ऊपर रिस्क लेते हैं, तो मिकाइल लुइस I think वो रिस्क लेने के लिए आपके लिए सबसे बेहतर प्लेयर जो है वो हो सकता है। आ, बाकी उसके बाद में वानिंदु हसरंगा ऑब्वियसली मस्ट पिक रहेगा, एज सी वी सी बनाना ही है। नेक्स्ट यहाँ से जोशुआ डा सिल्वा ग्रैंड विकेट कीपर में अगर कुछ मिनी ग्रैंड लीग या ग्रैंड लीग के लिए जा रहे हो, स्मॉल लीग के लिए तो नहीं, but mini grand league grand league के लिए अगर जा रहे हो तो कर सकते हो आप जोशुआ डा सिल्वा को ट्राई। अब स्मॉल लीग के लिए क्यों नहीं, क्योंकि बैटिंग बहुत नीचे आती है, ठीक है। उसके बाद में यहाँ से ओडियन स्मिथ है, जिस तरीके की बॉलिंग स्मिथ की रही है ना, उस तरीके से जो मतलब पहले की थी, पिछले दो मैच में तो नहीं कराई, बट पहले जो की ना, इसी वजह से उसको बॉलिंग नहीं मिल रही, क्योंकि बहुत महंगा साबित हो रहा था ओडियन स्मिथ। अब सिर्फ बैटिंग के लिए रखा गया तो ज़ीरो ज़ीरो बना दिए। हो सकता है इस मैच में आपको रिप्लेस होता हुआ भी दिख जाए किसी न किसी के साथ में। बाकी उसके बाद में यहाँ से रियान जोन है, तबरेज़ शामसी और यहाँ से रहेंगे एनरिक नोरकिया। शामसी का फॉर्म को उतना कुछ खास चल नहीं रहा है। रियान जोन थोड़ा बॉलिंग में बोलूँगा कि पता नहीं क्यों, बट मेरे को उतनी खास नहीं लगती है जब मैंने लाइव देखी तो।
बट विकेट्स की अगर बात करें तो एक ज़ीरो एक और ज़ीरो विकेट फिलहाल के लिए है। बाकी रियान जोन हिटिंग कर सकता तो जीएल मिनी जीएल में ट्राई कर सकते हो, अगर इनकी बैटिंग आ गई तो भाई वो पंद्रह बीस तीस रन और साथ में अगर एक विकेट इनको मिल जाए तो बाकी नोरखिया मस्ट पिक बनेगा। एक मैच है जो नोरखिया खराब गया जो कि पिछला था, बट उसके अलावा नोरखिया का हर मैच यहाँ से जो है काफ़ी बेहतर जो है वो देखने को मिला है, जिसमें उन्होंने विकेट्स भी निकाले। तो यह है सेंट किट्स की तरफ से जो पूरी प्लेइंग इलेवन रहती है। और बाकी अगर बात की जाए यहाँ से तो देखो ऐसा है बॉलिंग में Nortje, Shamsi, Ryan John, but bowling पूरे कराने के चांसेस थोड़े कम ही रहेंगे। ओडियन स्मिथ के मेरे को बॉलिंग करने के चांसेस कम लगते हैं और इधर से हसरंगा है जो बॉलिंग करा सकता है, काइल मेयर्स है जो बॉलिंग करा सकता है। ठीक है, आते हैं ज़रा आगे इनके बेंच के ऊपर तो जोश क्लार्कसन, अब चांसेस थोड़े कम रहेंगे वैसे क्लार्कसन के ना, क्योंकि इनका जो ओवरसीज़ वाला रूल है ना वो थोड़ा सा अलग है, समझ रहे हो क्यों? क्योंकि ऐसा है कि जब ये एक ऐसे क्या बोलते हैं ना, एक एमर्जिंग प्लेयर को अगर ये खिलाते हैं तो ये पांच ओवरसीज़ खिला सकते हैं, अगर उसको नहीं खिलाते हैं तो ये चार ओवरसीज़ प्लेयर खिला सकते हैं। और एमर्जिंग प्लेयर को चार से पाँच मैचेस, जहाँ तक है मेरे को चार या पाँच है, ऐसा कुछ एक नंबर है इनका, आज जो मेरे को पर्टिकुलर एकदम एग्जैक्ट याद नहीं है, बट चार या पाँच मैचेस में उसको खिलाना ही होता है इनको, तो वो एक इनका थोड़ा ओवरसीज़ का अलग चला जाता है। बाकी ऐसा था क्लार्कसन जब तक कुछ नहीं कर रहा तब इसको लगातार खिला रहे थे, जैसे उसने परफॉर्मेंस दी वैसे उसको बाहर बैठा दिया। आ, बाकी वीरासामी पैरामोल है, कुछ ज़्यादा खास बॉलिंग रही नहीं है। जॉन लेन को एक मैच खिलाया था जीरो विकेट। अश्मित नेट ने भी कुछ ज़्यादा खास नहीं किया, इनको खिलाया गया। डोमिनिक ड्रिक्स तो लास्ट टाइम बहुत महंगा साबित हुआ था, जो इसने 77 रन चार ओवर में खाने का रिकॉर्ड बनाया वो सामने वाली टीम के अगेंस्ट में ही था। उसके बाद में यहाँ से मोहम्मद मोहसिन है, रदरफोर्ड है नहीं, स्टब्स भी है नहीं। रदरफोर्ड मोस्ट प्रोबेबली इंजर्ड है, स्टब्स तो आपको पता है वो साउथ अफ्रीका वाली लीग में खेल रहा है। आगे आते हैं इस वेन्यू पर तो 43 मैचेस में से भाई 30 जीते हैं यहाँ से, जो गयाना अमेजन वॉरियर्स की टीम रही है। 12 मैचेस उन्होंने हारे हैं, एक मैच उनका नो रिजल्ट है। और अगर इनकी बात की जाए, इन्होंने आठ में से दो जीते हैं मात्र, और छः मैचेस अब तक ये टीम हारी है, एकदम बेशर्म की तरह। बाकी अगर रनों की बात की जाए इस ग्राउंड पर तो हेटमायर का रिकॉर्ड ट्वेंटी सिक्स का एवरेज है, सत्ताईस मैच में छः सौ बत्तीस रन। उसके अलावा शाई होप पंद्रह मैच फाइव नाइन्टी थ्री रन है, फिफ्टी थ्री के एवरेज के साथ में। आजम खान दस मैच में तीन सौ उनतालीस बनाए हुए वैसे आजम खान ने भी इस ग्राउंड पर। आ, उसके बाद में हालांकि इस सीज़न तो अगर बात की जाए तो आजम खान ने डबल डिजिट स्कोर को देखा ही नहीं है, भाई सिंगल डिजिट स्कोर में पवेलियन की तरफ चल देते हैं। बाकी रदरफोर्ड है बारह मैच पे तीन सौ अड़तीस रन है इनके नाम, इनके अगर आता है। कीमो बॉल दस मैच में वन नाइन्टी थ्री, ऑडियंस में दस मैच में वन सेवेंटी सेवन और काइल मेयर्स के नाम नौ मैच में वन सेवेंटी फाइव रन जो है वो देखने को मिल जाते हैं इस ग्राउंड पर। स्क्रीनशॉट लेना चाहो तो ले लेना रिकॉर्ड्स का। बाकी अगर बात की जाए यहाँ से बॉलिंग सेक्शन के, ताहिर के नाम वैसे तो सबसे ज़्यादा विकेट है बाईस इनिंग में चौंतीस, बट शेफर्ड की बात करते हैं तेईस मैच में अट्ठाईस विकेट, वीरासामी पैरामोल अठारह मैच में सोलह विकेट है। प्रिटोरियस की बॉलिंग काफ़ी अच्छी रही है इस ग्राउंड पर, जहां उन्होंने सात मैच में बारह विकेट निकाले। कीमो पॉल दो तरफा रिकॉर्ड है कीमो पॉल के। फॉर्म अच्छा चल रहा है बट वेन्यू पर उतना कुछ खास कीमो पॉल ने नहीं किया। उन्नीस मैच में बारह विकेट है, इवन स्ट्राइक रेट तेईस का है, एवरेज है सैंतीस का। ठीक है, अब मैं आपको इनके हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की अगर बात करूँ ना तो वहाँ पर आपको जो कीमो पॉल का रिकॉर्ड है वो काफ़ी ठीक देखने को मिल जाता है। वहाँ पर ग्यारह मैच में ग्यारह विकेट जो है इन्होंने सामने वाली टीम के अगेंस्ट में निकाल रखे। बाकी गुदाकेश मोती पंद्रह मैच में ग्यारह विकेट है और ओडियन स्मिथ के नाम भी पंद्रह मैच में ग्यारह ही विकेट है इस ग्राउंड पर। बट ओडियन स्मिथ को मार ज़्यादा पड़ी है क्योंकि गुदाकेश मोती पंद्रह मैच इकतीस का एवरेज है सिर्फ, और ओडियन स्मिथ तो भाई फोर्टी फोर का है सीधा इनका। बाकी उन्नीस मैच में से तेरह जीते हुए हैं किसने, गुयाना ने छः जीते हैं। सेंट किट्स की टीम ने एकदम एक तरफा यहाँ से जो है गुयाना मैचेस को लेके जा चुकी है। इस सीज़न भी एक मैच हुआ है जो कि हुआ था कब, पाँच सितंबर दो हज़ार चौबीस को। मेरे को लग रहा है इधर फ्रेम से बाहर जाना पड़ेगा। गुयाना ने 266 बनाए, सेंट किट्स ने बनाए 226, हेटमायर के उस मैच में 91, पोल के 38, दो विकेट प्रीटोरियस के, तीन विकेट मोती, तीन ताहिर, एक एक विकेट कीमो पोल और उस मैच में रेमन रीफर का रहा था। फिर आया भाई फ्लेचर को गुस्सा, फ्लेचर एकदम उस दिन सीरियस मोड में था क्योंकि मैच मैंने पूरा लाइव देखा था। तो 81 मैच 81 रन उसने बनाए 33 बॉल में। मेयर्स के उस मैच में 28 आए, रदरफोर्ड के 34, एक विकेट काइल मेयर्स, एक नोरखिया, एक मोहम्मद मोहसिन, एक वीरासामी पैरामोल और एक यहाँ से परमोल बोलते, पैरामोल बोलता हूँ मैं इसको हमेशा, एक विकेट ऑडियंस पे ले लिया था। और भाई दो सौ छियासठ का पीछा करते हुए सेंट किट्स पहुंच गई थी दो सौ छब्बीस पर। मैं बता रहा हूँ अगर फ्लेचर आउट नहीं होता ना उस मैच में तो ये नैया पार लगा देता जिस तरीके से खेल रहा था। बाकी दो सितंबर 2023 को मैच हुआ, गयाना ने बनाए one eighty six, Saint Kitts सौ रन से उस मैच को हारी थी। हेटमायर के अगेन आप देखो 36 रन थे उस मैच में भी, कीमो पोल की तरफ से 41, प्रीटोरियस के 27, 26 शेफर्ड के, तीन विकेट प्रीटोरियस, दो विकेट मोती, एक विकेट रोमारियो शेफर्ड और एक विकेट जूनियर सिंक्लेयर का रहा था। सेंट किट्स की तरफ से एक ही खिलाड़ी था जिसने कुछ किया था जो कि था डोमिनिक ड्रेक्स। चार मैच सॉरी चार ओवर, आजकल पता नहीं क्या बोलता हूँ मैं, चार ओवर में पैंतालीस रन बनाए और एक विकेट, पैंतालीस रन खाए और एक विकेट लिया था। बाकी 25 अगस्त को मैच हुआ, गुयाना ने बनाए 197, अगेन सेंट किट्स यहाँ से ऑल आउट हो जाती है और चेज करते वक्त सेंट किट्स से कुछ हो नहीं पा रहा है क्योंकि तीनों बार सेंट किट्स ने चेज किया और तीनों बार ये हार गए। अब ये ट्रेंड बोलो या इनका लक बोलो, बट आज के लिए कहीं ना कहीं सेंट किट्स चाहेगी कि पहले बैटिंग कर ले। शाई होप ने बनाए 54, हेटमायर ने बनाए थे उस मैच में 26। अगेन देखो हेटमायर ने निराश नहीं किया कि पॉइंट्स तो थोड़े बहुत दिए थे, 26 बनाए थे। पोल की तरफ से अगेन 25 रन, पोल का हेड टू हेड रिकॉर्ड्स आप देख सकते हो। रन आपको मैं बोल सकता हूँ, विकेट्स तो आपको मैंने बता दिए 11 मैच में 11 विकेट थे, बट अगर पोल की तरफ से आप रन भी देखो तो भी हमें देखने को मिल जाते हैं। अड़तीस इसमें बनाए, इकतालीस इसमें बनाए, पच्चीस इसमें बनाए थे। शेफर्ड की तरफ से पच्चीस रन थे, चार विकेट मोती, दो ताहिर, एक प्रिटोरियस, एक शेफर्ड, एक कीमो पोल, एक ओडियन स्मिथ का। और यहाँ से लुइस ने अड़तीस बनाए थे, डोमिनिक ड्रेक्स अगेन यहाँ से दो विकेट के साथ में था। तो इनके अगर ड्रेक्स खेले तो रिस्क ले सकते हो आप, बाकी खेलने के चांसेस ड्रेक्स के थोड़े से कम ही रहेंगे। Player battle, Fletcher against Shepherd तीन बार आउट हो चुका है, मेयर्स अगेंस्ट कीमो पोल दो बार आउट हो चुका है, शेफर्ड के अगेंस्ट में भी दो बार आउट हो चुका है।
सिंक्लेयर ने दो बार आउट किया और मोइन अली ने भी मेयर्स को जो है वो दो बार आउट किया हुआ है। उसके अलावा एविन लुइस है जो शेफर्ड के अगेंस्ट में दो बार आउट हुए और इमरान ताहिर के अगेंस्ट में भी लुइस दो बार विकेट दे चुका, बट ताहिर भाई को तो आड़े हाथों लिया है इन्होंने। और उसके बाद में मोइन अली जो शमसी के अगेंस्ट में दो बार आउट हुए, सत्ताईस बॉल में बत्तीस रन बनाकर। शाई होप को पेरमोल ने दो बार आउट किया हुआ है। रेमन रीफर जो है वो ओडियन स्मिथ के अगेंस्ट में दो बार आउट हो चुका है। और हेटमायर की बात की जाए तो ड्रेक्स ने दो बार आउट किया है, बट ड्रेक्स ने रन भी बहुत खाए हेटमायर से। और हसरंगा ने भी दो बार यहाँ से जो है हेटमायर को आउट किया हुआ है। अब टीम की बात करें, टीम में उन्होंने रखा है किसको, फ्लेचर को। बैटिंग सेक्शन से हेटमायर है, होप है। ऑलराउंडर सेक्शन इस आ, मैच का ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जहां पर ज़्यादातर जो अच्छे प्लेयर्स हैं वो सारे ऑलराउंडर्स में ही दिए हुए हैं। जैसे कीमो पॉल हुआ, काइल मेयर्स हुआ, मोइन अली हुआ, प्रिटोरियस हुआ, हसरंगा हुआ, इवन इसके बाद में भी दो तीन बच जाते हैं। और उसके बाद में नोरकिया हो गया, साउटर एंड यहाँ से मोती को मैंने रखा है। चाहो तो मोती की जगह पर आप किसी और के साथ में वैसे जा सकते हो। और कैप्टन क्या है यहाँ से हसरंगा को, वाइस कैप्टन मैंने किया मोइन अली को। वाइस कैप्टन के लिए एक ऑप्शन यहाँ से काइल मेयर्स का है और अगर रिस्क लेना हो तो एक ऑप्शन हेटमायर का भी बनता है। ठीक है, तो ये जाती है फिलहाल के लिए टीम एंड सारी चीज़ें। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आए हो तो लाइक ज़रूर कर देना चैनल, और अगर चैनल को सब्सक्राइब अगर आपने नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो। एंड बाकी ऑल द बेस्ट इस मैच के लिए, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही ज़्यादा जल्द।